तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं FUNKAAR का तीसरा और अंतिम भाग। और ऐसी सिर्फ़ दो नहीं, कई पृथ्वियाँ हो सकती हैं, क्योंकि ऐसे अनगिनत आयाम हो सकते हैं। उनमें से हर एक पृथ्वी पर नागराज या नागरानी से मिलता जुलता एक अपराध विनाशक महानगर से मिलते जुलते शहर में मौजूद होगा। अगर मैं इस बात को मान भी लूँ तो यह कैसे संभव है कि जो आयाम आज तक कभी नहीं मिले वे आज मिल रहे हैं? इसका कारण भी है मैग्नेटिज्म। इसका कारण भी मैग्नेटिज्म है। तुम्हारी पृथ्वी के ध्रुव आपस में बदल रहे हैं नागराज। ऐसा हर दो से पाँच लाख वर्षों के बीच में होता है। इस कारण तुम्हारी पृथ्वी पर मैग्नेटिक एक्टिविटी काफ़ी बढ़ गई है। और संयोगवश इसी दौरान हमारी पृथ्वी पर मौजूद शेल जेल का मैग्नेटिक जनरेटर भी बेकाबू हो गया। इससे एक और शक्तिशाली मैग्नेटिक क्षेत्र पैदा हुआ। और फिर इन दो अलग अलग आयामों में मौजूद मैग्नेटिक क्षेत्रों की जिप की तरह मैग्नेटिक इंटरलॉकिंग शुरू हो गई। जहाँ जहाँ पर ये मैग्नेटिक क्षेत्र आपस में जुड़े, वहीं वहीं पर दोनों आयामों की वस्तुओं और प्राणियों का आदान प्रदान शुरू हो गया। समझी? यानी शेल जेल उस आयाम से इस आयाम में आ गई है, जैसे मैं और तुम आ गए विश्लेषी। नहीं, तुम भी जानबूझकर आई हो और तुमको ढूंढते ढूंढते मैं भी जानबूझकर आई हूँ, पर तुमको मुझे ढूँढने की क्या ज़रूरत पड़ गई? हमारी पृथ्वी पर हाहाकार मच गया नागरानी। सरानी ने वातावरण में से जीवनदायी तत्वों को नष्ट करके जीवित प्राणियों को मौत के कगार पर पहुँचा दिया है। अब अगर जल्दी हमारी पृथ्वी को वातावरण में एल्कलॉइड्स की मात्रा नहीं बढ़ी तो पृथ्वी पर से जीवन विलुप्त हो जाएगा। एल्कलॉइड्स? एल्कलॉइड्स तो हमारी पृथ्वी के प्राणियों के लिए विष है, और ये एल्कलॉइड्स हमारे नाकों में भरपूर मात्रा में मौजूद रहते हैं। हम भी एल्कलॉइड्स को विष ही कहते हैं, पर वे हमको शक्ति और जीवन देते हैं, और ये तत्व हमारे वातावरण में ही मौजूद रहते हैं। उफ, इस आयाम की पृथ्वी के लोग मर रहे हैं और इस आयाम के लोगों को सरानी अपना गुलाम बनाकर मार देगी। अब मैं किधर जाऊँ, क्या करूँ? तुम्हारा कर्तव्य स्पष्ट है नागरानी, अपने आयाम के पृथ्वीवासियों की रक्षा करना तुम्हारा पहला कर्तव्य है। विश्लेषी ठीक कह रही है नागरानी, मेरे पास सर्पों की एक ऐसी फौज है जिनके पास तीक्ष्ण विष है, उनको मैं तुम्हारे साथ भेज सकता हूँ, उनका विष तुम्हारे पृथ्वीवासियों को बचा सकता है। नहीं नागराज, छोटे छोटे कई उपायों से काम नहीं चलेगा, इतना वक्त नहीं है हमारे पास, हमको एक बड़ा उपाय चाहिए, और वह उपाय तुम हो नागराज, तुमको मेरे साथ चलना पड़ेगा, हमारी पृथ्वी का नागरिक बनकर, क्योंकि हमारे आयाम में जाकर तुम्हारा यहाँ वापस आना शायद संभव ना हो सके, और हमारे कानून के अनुसार मैं तुमको सिर्फ तभी ले जा सकती हूँ जब तुम मुझसे विवाह कर लो नागराज। पता नहीं इस प्रस्ताव के पीछे जनता की भलाई थी या स्वयं नागरानी की, या शायद दोनों की, पर इस पृथ्वी की हर तरफ से हार थी। उफ, हमारे गुटों में बंटने से पहले ये विमान आ धमके और ये कोई घातक विस्फोटक फेंक रहे हैं। हमारे मैग्नेटिक सुरक्षा फील्ड इन विस्फोटकों से शायद हमें ना बचा सकें। अब हम क्या करें? अरे ये तो पिकर है, चार साल पुराने मॉडल का, लेकिन इसकी धातुई सतह इतनी चमक क्यों रही है? अरे अरे ये तो सिंटम है, वह खतरनाक और बहुमूल्य धातु। हाँ, और ये पूरा पिंकर सिंटम का ही बना हुआ है। बस अब हमारे सामने कोई नहीं टिक पाएगा। अब ये दुनिया या तो घुटने टेकेगी या फिर लेट जाएगी कब्र में। ये औरतें पागल हो गई हैं, ये मेटल के टुकड़े हम पर फेंक कर हमसे जीतना चाहती हैं।
इससे ज़्यादा नुकसान तो गुलेल के कंकड़ पहुँच। सिंटम ब्रह्मांड की सबसे अभेद्य और सबसे ज़्यादा फैलने वाली धातु है। यानी एक आल्पिन जितनी सिंटम को इतना फैलाया जा सकता है कि पच्चीस मंजिली ऊँची एक इमारत को पूरी तरह से ढक सके। और यह धातु रेडियो एक्टिव भी है। इस हथियार को पाने के बाद अब दुनिया के मालिक हम होंगे। सरानी न जाना कौन सी केमिकल ड्रॉप उस सिंटम शीट पर डाली थी, जिससे उस भयावह मंजर को पैदा कर दिया था। अभेद्य सिंटम की चादरें पानी की तरह फैलती हुई अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को अपने आगोश में लेती जा रही थी। हा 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 हा। अब ये सिंटम की पर तभी रुकेगी जब सरानी इस पृथ्वी की महारानी बनेगी। अब दो पृथ्वी के वासियों का जीवन दांव पर लग चुका था। अब सवाल यह था कि नागराज पहले किसको बचाया जाएगा? मेरा प्रस्ताव मान जाओ नागराज, मुझसे विवाह कर लो। पर पर मैं तो नागरानी, मैं ये सिर्फ़ इसलिए नहीं कह रही हूँ क्योंकि मुझे अपने पृथ्वीवासियों को बचाना है, बल्कि इसका इससे भी बड़ा एक कारण और है नागराज। क्या मुझे तुमसे प्रेम हो गया है नागराज? बस, बहुत हो गया। अब या तो नागराज का नाग सेना को साथ ले जाने का वाला प्रस्ताव मान लो, या अपने आयाम में वापस जाकर स्वयं ही कोई रास्ता ढूंढ लो। आपको मध्यस्थता करने की आवश्यकता क्यों आ पड़ी? क्योंकि मैं नागराज की होने वाली पत्नी हूँ, नागद्वीप की राजकुमारी विसर्पी। वैसे बात अगर सिर्फ़ तुम्हारी पृथ्वीवासियों का जीवन बचाने की होती तो शायद मैं तुम्हारे प्रस्ताव का विरोध भी ना करती, लेकिन तुम्हारे प्रस्ताव के पीछे तुम्हारा स्वार्थ है और इसको मैं कभी से सहन नहीं करूँगी। आह! यूँ समझो कि आज नागराज से तुम्हारा संबंध विच्छेद हो गया है। यह क्या कर रही हो नागरानी? विसर्पी ने अपनी विश्वंकार का दान देकर मेरी जान बचाई है और अब ये करोड़ों जीवन खतरे में डालने का प्रयास कर रही है। इसको तो रास्ते से हटना ही होगा। मेहमानों पर वार करना हमारी रीत नहीं है, इसलिए मैं अभी तुम पर वार नहीं कर रही थी, पर अब तुम आक्रमणकारी का रूप धारण कर रही हो और उस आक्रमण का जवाब देना विसर्पी को आता है। विसर्पी, नागरानी, रुक जाओ, यह समस्या का हल नहीं है। ओ गॉड, समस्या तो इधर भी खड़ी हो रही है। अब क्या हुआ? सरानी ने अपना दांव खेल दिया है और तुम्हारा महानगर हार रहा है। दांव तो यहाँ पर भी, यहाँ भी लगा था नागराज पर, और फैसला मौत से होना था। तू शक्तिशाली ज़रूर है नागरा राजकुमारी विसर्पी, लेकिन मैं नागरानी हूँ और राजकुमारी रानी से कभी जीत नहीं सकती है। नागवृक्ष, मुझको सरानी को रोकने जाना पड़ेगा विश्लेषी, मेरे पास इस लड़ाई को रोकने का वक्त नहीं है। मेरे वापस आने तक तुम इनको समझा बुझाकर शांत करो। मैं कोशिश ज़रूर करूँगी नागराज, पर क्या तुम वापस आ पाओगे? सही सवाल ये होना चाहिए था कि क्या तुम जा पाओगे? कहाँ जा रहे हो नागराज? अब तुम मेरे साथ चलोगे, चाहे अपनी मर्ज़ी से या मेरी मर्ज़ी से, क्योंकि हमारे पास वक्त बहुत कम है। विसर्पी, तुम ठीक तो हो ना? मेरी चिंता छोड़ो नागराज, मैं नागवृक्ष से बचने का कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लूँगी। तुम नागरानी से निपटने का तरीका सोचो। इस कैद से तू अर्दृश्य होकर भी बच नहीं पाएगा। अब तुमको मेरे साथ मेरे आयाम में चलना पड़ेगा और अब हमारा विवाह वहीं पर होगा। विश्लेषी, चलने की तैयारी करो। हम उसी प्रकाश पुंज के रास्ते से वापस जाएँगे जिस रास्ते से मैं आई थी। उफ, मैं बेबस हूँ। नाग वृक्ष ने मेरे इच्छाधारी रूप के लिए भी बाहर निकलने का रास्ता नहीं छोड़ा है। ठीक वैसा ही हो रहा है जैसे कि मैंने सपने में देखा था। मुझे इस सपने की सच में, मुझे इस सपने को सच में तब्दील नहीं होने देना है। पर इन सांपों की संयुक्त शक्ति मेरी शक्ति से कहीं ज़्यादा है। मैं इस बंधन से कैसे निकलूं? जब नागरानी के एक हाथ की उंगलियाँ ही इतनी शक्तिशाली हैं तो आह, ये सर्प वृक्ष तो दरअसल मैं उंगलियों का ही विस्तार है। और उंगलियों के बगैर ढीली करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि उनको कुचल दो। नागराज के बदन ने कैद के अंदर ही एक कलाबाजी आजमाई और उसका असर तुरंत सामने आ गया। आई! और असर के साथ साथ नागराज भी सामने आ गया। तुम्हारे सर्प वृक्षों को काटने के लिए अब मेरे पास सर्प आरी है। तुमको मेरे साथ तो चलना ही पड़ेगा नागराज, चाहे तुम कितने भी दांव आजमा लो। उफ, बालों की मोटी परत, ये नागफनी सर्पों को भी घेर लिया है। इनकी धार भी अब बेकार है। एक बार फिर इच्छाधारी शक्ति का सहारा लेना होगा। लेकिन लेकिन ये क्या? इच्छाधारी कड़ों में बदलती कड़ों पर से मेरा नियंत्रण समाप्त हो रहा है। शायद ये लगातार बढ़ती हुई मैग्नेटिक एक्टिविटी के कारण हो रहा है। अब मैं ये खतरा मोल नहीं ले सकता। चलो नागराज, ये पेड़ मुझे थोड़ा वक्त दे सकता है। नागराज का शरीर पलक झपकते ही तने के कोई कई चक्कर काट गया और नागरानी के कदम थम गए। अब तुमको यह फंदा खोलना ही पड़ेगा नागरानी, और इतनी देर में मुझे इसको हराने का तरीका भी समझ में आ गया है। अब मुझे नागरानी से बिना रुके लड़ते रहना है। यह तो स्पष्ट है कि मेरे ऐसा करने से यह भी मुझ पर वार करेगी और जितनी देर तक लड़ाई जारी रहेगी उतनी ही तेज़ी से इसके सांस लेने की गति बढ़ेगी और इसके शरीर में ऑक्सीजन जल्दी जल्दी और ज़्यादा मात्रा में पहुंचेगी और इसकी कमज़ोरी भी उतनी ही तेज़ी से बढ़ेगी, क्योंकि ऑक्सीजन इसके शरीर के लिए घातक विष के समान है। नागरानी कमज़ोर हो रही थी। नागराज के उस वार ने नागरानी को कई मीटर दूर फेंक दिया, लेकिन नागराज जिसको अपनी जीत की निशानी समझ रहा था, वह हार की शुरुआत थी। अरे नागरानी पर धातु की ये परत कैसे चढ़ती जा रही है? सिंटम। सिंटम क्या? सिंटम ब्रह्मांड की सबसे अधिक फैलने वाली धातु है, जो सिर्फ़ हमारी पृथ्वी पर पाई जाती है। यह धातु यहाँ पर कैसे आई और वह भी इतनी अधिक मात्रा में? यह ज़रूर सरानी का काम है। उसने ही सिस्टम की चादर को पूरे महानगर पर फैला दिया है। पूरे महानगर पर, यानी पूरा महानगर इस धातु धातु परत के नीचे दब चुका है। हाँ नागराज, और इस धातु से बचने का कोई तरीका नहीं है। यह परत अभेद्य है, क्योंकि सिंटम हीरे से भी सौ गुना अधिक मज़बूत होता है। अब जल्दी ही यह धातु शेल जेल को भी ढक लेगी और हमारा यहाँ से अपने आयाम में वापस जाने का एकमात्र रास्ता बंद हो जाएगा।
वैसे भी अगर ये सारानी का ही काम है तो वह भी अपनी टोली के साथ यहाँ आती ही होगी और नागरानी की मदद के बगैर हम उसका सामने नहीं टिक पाएँगे। आयामों की इस लड़ाई में दोनों आयाम हार चुके हैं नागराज, और सरानी जीत चुकी है। लो, सरानी भी आ गई। अब खेल पूरी तरह खत्म हो गया है। पर पर इस मेटल की परत इन सब पर क्यों नहीं चढ़ रही है? इन सब की पोशाक पर मैग्नेटिक आई कोट लगे हैं। इस वक्त वे भी शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र पैदा कर रहे हैं और वह चुंबकीय क्षेत्र इनके शरीरों को घेर कर इनको सिम्टम की परत से बचा रहा है। अब ये शैल जेल हमारे नए साम्राज्य का राजमहल बनेगी। अब बताओ, नागरानी कौन है? महारानी, नागरानी या सरानी? खत्म कर दो इन दोनों को भी। उसके बाद ये शैल जेल भी सिम्टम से ढक जाएगी और फिर सरानी को रोकने के लिए उस आयाम से कोई मदद नहीं आ पाएगी। इस आयाम में रहकर सारानी आज़ाद भी रहेगी और महारानी भी बनेगी। उफ, विसर्पी को भी धातु परत ने ढक लिया है। अब कुछ करना पड़ेगा विश्लेषी, और वह भी जल्दी। पर हम क्या? एक मिनट, शैल जेल का मैग्नेटिक जनरेटर ही इंटरलॉकिंग पैदा कर रहा है। अगर इसको बंद कर दिया जाए तो तो काम बन सकता है। आइडिया तो अच्छा है। यह काम इतना आसान तो नहीं है नागराज। इस वक्त उसके चारों तरफ़ ज़बरदस्त चुंबकीय क्षेत्र फैला होगा। उसको पार करके जनरेटर तक पहुँचने में काफ़ी शक्ति और वक्त लगेगा, और उतना वक्त हमारे पास नहीं है। वक्त तो मैं रोक कर रखूँगा विश्लेषी। सरानी और उसकी साथियों को मैं रोकूँगा, पर तुम्हारी नागशक्तियाँ इन पर बेअसर रहेंगी। तब तक तुम शैल जेल के अंदर जाकर जनरेटर बंद करने का रास्ता ढूंढो। नागशक्ति को दूसरी तरह से प्रयोग करने के तरीके भी हैं मेरे पास। ठीक है, फिर मैं चली। विश्लेषी, शैल जेल के अंदर जा रही है, वह ज़रूर कुछ गड़बड़ करेगी। इसके चीथड़ा उड़ा दो। नहीं! नागराज ने विश्लेषी को तो अंदर जाने का मौका दे दिया, लेकिन उसने अपना मौका खो दिया था। ये तो अब तड़प तड़प कर मरेगा। जाओ विश्लेषी के पीछे और इसको सिंटम के अंदर फेंक दो। नागरानी के साथ इसकी मूर्ति बन, मूर्ति बहुत जचेगी। नागराज के साथ हर उम्मीद खत्म होने वाली थी, लेकिन नागराज खत्म होने वाली चीज़ नहीं था। आह! सिंटम के सैलाब के अंदर मुझे एक ही चीज़ सिंटम से दूर रख सकती है, इनके शरीर जो मैग्नेटिक फ़ील्ड से घिरे हैं। नागराज के सब सर पर से वार कर रहे थे, विष भरे वार नहीं। सरानी के साथ ही तो शैल जेल तक पहुँच ही नहीं पा रहे थे, लेकिन सिंटम की परत इन, इस दूरी को तेज़ी से तय कर रही थी। और अब शैल जेल के गलियारे भी सिंटम की भेंट चलना शुरू हो गए थे। ओ गॉड, ये मैग्नेटिक फ़ील्ड तो मुझे इंच इंच करके आगे बढ़ने दे रही है और सिंटम की परत रॉकेट सी गति से आगे बढ़ती जा रही है। मैं समय रहते मैग्नेटिक जनरेटर तक नहीं पहुँच सकती, लेकिन मेरा मेगा कंप्यूटर शायद पहुँच सकता है। उम्मीद करती हूँ कि जनरेटर का इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्राम अभी भी काम कर रहा होगा। विश्लेषी कंप्यूटर टर्मिनल के द्वारा मैग्नेटिक जनरेटर से संपर्क बनाने की कोशिश कर रही थी, पर उसके पास अब गिनती की घड़ियाँ बची थी। ओ God, oh God, help me, help me. Nagraj और समय पाने की कोशिश कर रहा था। अरे मेरी गन, मेरी भी। अब देखते हैं कि इन गन का असर तुम पर क्या होगा।
नहीं, बचो! गजब की धातु है ये सिंटम। शेल जेल तेज़ी से इसमें घिरती जा रही है। अंदर विश्लेषी के साथ साथ मेगा कंप्यूटर भी सिस्टम अपने आगोश में लेता जा रहा था। बस एक पल और, एक पल और, लेकिन विश्लेषी को वह एक पल नहीं मिला। और अब नागराज का भी वक्त भी खत्म हो रहा था, क्योंकि इस बार उसने मीस के कंधों पर खड़े होने की गलती कर दी थी। अब नागराज के मूर्ति बनने में भी एक इंच और एक पल की दूरी थी। आ! आ! अरे, सिंटम की बड़ मुझ क्यों नहीं चढ़ रही? क्या मेरे चारों तरफ़ भी कोई सुरक्षा कवच? अरे, सिंटम कहाँ चला गया? और और शैल जेल भी गायब है। विश्लेषी, तुमने कमाल कर दिया। कमाल तो है नागराज, क्योंकि मैं समझ रही थी कि काम अधूरा रह गया, पर जनरेटर का कंप्यूटर सिस्टम मेरा कमांड ले चुका था। लेकिन अगर मैग्नेटिक फ़ील्ड बंद हो गई तो सरानी और शैल जेल के साथ तुम दोनों को भी अपने आयाम में वापस चले जाना चाहिए था। जाएँगे ज़रूर नागराज, पर अपनी बारी आने पर। मैग्नेटिक जिप धीरे धीरे खुल रही है। चीज़ें जिस क्रम में दूसरे आयाम में आई हैं, उसी क्रम में वापस जाएँगी। लेकिन हम खाली हाथ वापस जाएँगे, हमारे आयाम की पृथ्वी पर मानव धीरे धीरे खत्म हो जाएँगे। पर ध्यान रखना, उस आयाम में हुई उथल पुथल का असर इस आयाम पर भी ज़रूर आएगा। आखिरकार हर आयाम एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। तुम्हारे आयाम के मानव भी नहीं बचेंगे नागराज। ये सही कह रहे हैं नागराज। दादा वेदाचार्य, अगर ये सही है तो आप ही इस समस्या का कोई हल सुझाएँ। इस समस्या का हल तो तुम्हारे पास ही है नागराज। तुमने इसका हल खुद मुझे बताया था। मैंने? मेरे पास इसका कोई हल नहीं है। वेदाचार्य, मैं इस पृथ्वी को छोड़कर हमेशा के लिए उस पृथ्वी पर नहीं जा सकता। वैसे भी चुंबकीय हलचल खत्म ना होने के बाद अब मेरा उस आयाम में जा पाना संभव भी नहीं। तुम्हारा नहीं है नागराज, लेकिन तुम्हारे रूप का तो है। मेरा रूप? मैं कुछ समझा नहीं। वह रूप जिसके अंदर तुम्हारे जैसे ही घातक विष होगा। तुम्हारा रूप यानी तुम्हारा पुत्र। मेरा पुत्र? पर यह असंभव है दादाजी, बगैर विवाह के पुत्र कैसा? हमारा इतिहास और हमारे पुराण ऐसे उदाहरण से भरे पड़े हैं नागराज। समाज की भलाई के लिए कई बार लोगों ने आश्चर्यजनक निर्णय भी लिए हैं। मैं तुमको विवाह की सलाह नहीं दे रहा हूँ नागराज। मैं अपनी तिलिस्मी शक्ति से तुम्हारे पुत्र को नागरानी के गर्भ में स्थापित कर सकता हूँ। अगर मैं मान भी जाऊँ दादा वेदाचार तो भी जन्म की प्रक्रिया तो नौ महीने लगते हैं ना। इतने दिनों में तो उस पृथ्वी की आबादी वैसे ही खत्म हो जाएगी और साथ में शायद इस पृथ्वी की आबादी भी। तिलिस्मी ऊर्जा नौ महीने की प्रक्रिया को नौ घंटों में भी पूरा कर सकती है नागराज, पर निर्णय तुमको तुरंत लेना पड़ेगा, क्योंकि कुछ ही पलों बाद नागरानी अपने आयाम में वापस चली जाएगी। यह अंतिम मौका है नागराज। यह स्पष्ट है कि मेरे निर्णय पर ही दो आयामों के अरबों मानवों की जिंदगियाँ निर्भर कर रही हैं। मैं इतनी जिंदगियों के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता। मैं पुत्र दान के लिए तैयार हूँ दादा वेदाचार्य। ठीक है नागराज, फिर मैं तिलिस्मी प्रक्रिया शुरू करता हूँ। ओह, धन्यवाद वेदाचार्य। मुझे यकीन ही नहीं हो रहा कि मेरे घर में नागराज का पुत्र है, अरबों जीवों का जीवनदाता। जाओ नागरानी, तुम्हारा पुत्र तुम्हारे आयाम में जाकर ही जन्म लेगा और तुम्हारी पृथ्वी का रक्षक बनेगा। शिट। मैं भी तुमको कुछ देना चाहती हूँ नागराज, अपना हाथ बढ़ाओ। तुम मुझको क्या देना चाहती हो विसर्पी? ये ये तो हमारी सगाई की अंगूठी है। हाँ नागराज, तुमसे संबंध विच्छेद करने का, संबंध विच्छेद का फैसला लेने के बाद मैं इसको अपने पास रखना उचित नहीं समझती। संबंध विच्छेद? ये तुम क्या कह रही हो विसर्पी? ये क्या बोल रही हो दीदी? क्या तुम इसका मतलब समझ रही हो? नागराज ने जो कुछ भी किया वह मेरे दबाव के कारण किया और अरबों की जिंदगियां बचाने के लिए किया। इसमें इसका कोई दोष नहीं है। दोष किसी का भी नहीं है दादाजी, दोष परिस्थितियों का है। मैं चाहती थी कि नाग, मैं नागराज से विवाह करूं, अपना घर बसाऊं, नागराज की पहली संतान को जन्म दूं, परंतु अब मुझे पता है कि नागराज का पहला पुत्र पैदा हो रहा है, चाहे वह किसी दूसरे आयाम में ही क्यों ना हो, और इस स्थिति को मैं स्वीकार नहीं कर पा रही हूँ। मुझे विदा दो नागराज। अलविदा नागराज। और फिर नागद्वीप में सारी चीजें धरती पर वापस आ गई दीदी, अपनी अपनी जगह पर। सबसे खुशी की बात तो यह है कि नागद्वीप भी वापस आ गया, सब वापस आ गया विशांक, पर नागराज चला गया। मैंने सुना दीदी, पर आपने क्या सचमुच नागराज से अपनी शादी नागरानी के कारण तोड़ दी? एक कारण वह भी था विशांक, पर छोटा सा। बड़ा कारण तो नागद्वीप है। महात्मा कालदूत के जाने के बाद अब नागद्वीप को मेरी बहुत ज्यादा जरूरत है, नागराज से भी ज्यादा। हाँ पगले, नागराज से भी ज्यादा, क्योंकि अगर नागद्वीप है तो पृथ्वी है। ऐसा क्या खास है हमारे नागद्वीप में? मैंने तो अभी तक कुछ भी ऐसा खास नहीं देखा दीदी। किसी ने भी नहीं देखा है विशांक, पर वक्त आने पर तुम भी देखोगे और ये दुनिया भी देखेगी कि पृथ्वी को संचालित करने वाली शक्ति का केंद्र नागद्वीप है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। दोस्तों, FUNKAAR के बाद शुरू हुई थी नागायन सीरीज, जिसकी पहली कॉमिक्स थी वरण कांड, दूसरी ग्रहण कांड और तीसरी हरण कांड, जो तीनों ही कॉमिक्स ये चैनल पे ऑलरेडी वॉइस बोर्ड में अपलोड हैं। तो चलिए फिर इसके बाद इन तीनों कॉमिक्सों के बाद जो कॉमिक्स आई थी वो थी आतंकहर्ता नागराज की हरी मौत। तो चलिए फिर दोस्तों, मिलते हैं हरी मौत में, तब तक के लिए धन्यवाद।